हर हर महादेव दोस्तों, वृश्चिक राशि वाले जातकों के लिए फरवरी महीना कैसा रहेगा? यह माह वृश्चिक राशि वाले जातकों के लिए मिला जुला साबित होगा। यह माह दरमियान जातक को थोड़ा सा धैर्य से काम लेना होगा, वरना आपके बनते काम बिगड़ सकते हैं। आपको किसी भी कार्य में जल्दबाजी नहीं करनी है। यह माह दरमियान जातक को किसी पर भी आंख बंद करके भरोसा नहीं करना है, वरना आप बड़ी परेशानी में फंस सकते हो। यह माह दरमियान जातक को वाहन चलाते समय सावधानी बरतनी होगी। यह माह दरमियान जातक को कोई भी बड़ा निर्णय लेने से बचना होगा और अगर आपको कोई बड़ा निर्णय लेना पड़े तो आपको बहुत ही सूझबूझ के साथ शांति से सोच विचार कर निर्णय लेना होगा, वरना आपका निर्णय गलत पड़ सकता है और आप बड़ी परेशानी में फंस सकते हो। यह माह दरमियान जातक को सूझबूझ से और शांति से काम लेना होगा। किसी में, किसी भी लोगों की बातों में आकर कोई भी डिसीजन या काम नहीं करना है, वरना आपकी परेशानियां बढ़ सकती है। यह माह दरमियान जातक अगर लंबे समय से बीमार थे तो उनकी सेहत में सुधार होता हुआ नजर आएगा। यह माह दरमियान जातक को अपने वर्क क्षेत्र में काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। यह माह दरमियान जातक को सख्त मेहनत करनी होगी, तभी अच्छे परिणाम प्राप्त हो पाएंगे। यह माह दरमियान जातक को काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन आपको हिम्मत रखनी है और कोशिश करते रहना है तो आपको ज़रूर सफलता हासिल होगी। यह माह दरमियान जातक को एक बात का खास ख्याल रखना है कि आपको किसी से भी विवाद में नहीं पड़ना है, वरना आपकी परेशानी बढ़ सकती है। आपके घर परिवार में भी लोग आपके करीबी आपके किसी बातों को लेकर नाराज़ हो सकते हैं और आपका उनके साथ भी विवाद हो सकता है। इसीलिए आपको मन शांत रख के काम लेना होगा और जितना हो सके मेडिटेशन करिएगा, जिससे आपको काफ़ी लाभ होगा। यह माह दरमियान जो जातक विद्यार्थी है उनका मन पढ़ाई से इधर उधर भटक सकता है, लेकिन आपको एकाग्र होकर अपनी पढ़ाई पर फोकस करना होगा, तभी आप अच्छे परिणाम हासिल कर पाओगे।